हेलो गाइस, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का टुडे टॉक के इस वीडियो में। दोस्तों, आप लोगों के कहने पर और आप लोगों की डिमांड पर फाइनली हमने राजस्थान करंट अफेयर्स की वीडियो सीरीज आज शुरू कर दी है और आज हमारा पहला वीडियो है। इस वीडियो में हम 11 जनवरी से लेकर 16 जनवरी तक के टॉप 10 करंट अफेयर्स के क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखना और पूरा देखने के बाद कमेंट में मेरे को बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आपको बताना चाहूँगा, हमने इस चैनल पर राजस्थान वनरक्षक, वनपाल, ग्राम सेवक, पटवार, रीट इत्यादि परीक्षाओं की तैयारी शुरू करवा दी है। आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, Telegram Channel का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Channel पर आपको important notes, MCQ type question, PDF file और जो भी इंपॉर्टेंट सूचना होती है वो मैं प्रोवाइड करवाता हूँ। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ द्वारा विकसित देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल का नाम क्या है? देखो दोस्तों, डीआरडीओ ने विकसित किया है और ये देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल है। स्वदेशी का मतलब है ये पूरी तरीके से भारत में निर्मित है, ठीक है। इसका नाम है दोस्तों आसमी, A S M I, Asmi पिस्तौल का नाम है। डीआरडीओ ने विकसित किया है। तो डीआरडीओ के बारे में, डीआरडीओ की फुल फॉर्म होती है defence research and development organisation, जिसको हिंदी में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन कहते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। और दोस्तों, इसका एक वाक्य है बलस्य मूलम विज्ञानम, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका ने हाल ही में किस देश को आतंकवाद के एक प्रायोजक देश के रूप में नामित कर दिया है? अमेरिका ने नामित किया है आतंकवाद का एक प्रायोजक देश। तो ये देश दोस्तों है क्यूबा। क्यूबा को किया है नामित अमेरिका ने। क्यूबा दोस्तों एक कैरेबियन समूह का देश है और ये एक द्वीपीय देश है, ठीक है। इसकी आबादी की बात करें तो लगभग 11 लाख इसकी आबादी है और इसकी राजधानी है दोस्तों हवाना। हवाना क्यूबा की क्या है? राजधानी है और हवाना ही क्यूबा का सबसे बड़ा शहर है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों, भारतीय सेना दिवस आई होप आप सबको पता है 15 जनवरी को मनाया जाता है। और दोस्तों, कब से मनाया जाता है भारतीय सेना दिवस? तो 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास से सेना दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों, 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को ही थल सेना के अध्यक्ष बने थे के एम करियप्पा, ठीक है। और के एम करियप्पा जब इसके अध्यक्ष बने प्रथम, तभी से भारतीय सेना दिवस मनाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के सबसे अमीर आदमी कौन बने हैं? तो दुनिया के दोस्तों सबसे अमीर आदमी बने हैं एलन मस्क, आपने नाम सुना होगा इनका। और एलन मस्क ने दोस्तों जेफ बेजोस को पीछे छोड़ दिया है, ठीक है। जेफ बेजोस को पीछे छोड़कर एलन मस्क है वो दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन गए हैं। और दोस्तों एलन मस्क जो है ये दक्षिणी अफ्रीकी, कनाडाई, अमेरिकी नागरिकता प्राप्त है और इन्होंने दोस्तों एलन स्पेस एक्स की स्थापना की और इनकी एक कंपनी है जिसका नाम है टेस्ला कंपनी, जो कि काफ़ी प्रसिद्ध है। और 8 जनवरी 2021 तक इनकी जो नेटवर्थ है वो एक सौ चौरासी अरब है। अब दोस्तों याद रखना कि जेफ बेजोस को इन्होंने पीछे छोड़ दिया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में निम्न में से किस बैंक ने सेना के जवानों के लिए, किसके लिए? सेना के जवानों के लिए शौर्य सैलरी अकाउंट लॉन्च किया है। शौर्य सैलरी अकाउंट लॉन्च किया है दोस्तों बंधन बैंक ने। और बंधन बैंक एक छोटा बैंक है जो लोगों को लोन की सुविधा उपलब्ध करवाता है और इसी ने दोस्तों शौर्य सैलरी अकाउंट लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने निम्न में से किस नदी पर विश्व की सबसे बड़ी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लेना, विश्व की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण करने वाला है। ठीक है, सौर ऊर्जा परियोजना है जो कि तैरती हुई परियोजना और विश्व की सबसे बड़ी परियोजना होगी। ये दोस्तों नर्मदा नदी पर बनने वाली है। ठीक है, नर्मदा नदी पर इसका निर्माण होगा। और दोस्तों नर्मदा नदी है, इसका दूसरा नाम रेवा नदी है। क्या है? रेवा नदी। और दोस्तों ये भारत की पांचवी सबसे लंबी नदी है और इसका उद्गम कहाँ से होता है? तो मध्य प्रदेश से होता है। और इसकी लंबाई पूछा जाए तो 1312 किलोमीटर इसकी लंबाई है। और दोस्तों ये खंबात की खाड़ी और अरब सागर में जाकर गिरती है। अगला क्वेश्चन है, किसान सूर्योदय योजना किस राज्य ने शुरू की? तो किसान सूर्योदय योजना है ये दोस्तों गुजरात राज्य ने शुरू की है। और इस योजना के द्वारा दोस्तों किसानों को 24 घंटे इलेक्ट्रिसिटी यानी कि बिजली है उसकी सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी ताकि किसान अच्छी खेती और अच्छा उत्पादन कर सके। तो किसान सूर्योदय योजना गुजरात राज्य में शुरू हुई है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने गणतंत्र दिवस के अवसर पर किस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में आने का न्योता दिया है? तो अभी 26 जनवरी को किस देश के राष्ट्रपति को न्योता दिया गया है? तो दिया गया है दोस्तों सूरीनाम के राष्ट्रपति को। सूरीनाम दोस्तों एक देश है, ये एक लैटिन अमेरिका का देश है, ठीक है। और इसकी जो राजधानी है ये दोस्तों पारामारिबो है, पारामारिबो इसकी राजधानी है। और इसके राष्ट्रपति कौन है? तो इसके दोस्तों राष्ट्रपति है चंद्रिका प्रसाद संतोखी। चंद्रिका प्रसाद संतोखी जो कि भारतीय मूल के हैं लेकिन सूरीनाम के ये राष्ट्रपति है, इनको न्योता दिया गया है मुख्य अतिथि का।
अगला क्वेश्चन है, विश्व की पहली संसद कही जाने वाली अनुभव मंडप की आधारशिला, किसकी आधारशिला? अनुभव मंडप की आधारशिला किस राज्य में रखी गई है? तो इसका दोस्तों आंसर होगा कर्नाटक में। कर्नाटक में अनुभव मंडल की आधारशिला रखी गई है। इसको विश्व की पहली संसद भी कहा जाता है। और दोस्तों अनुभव मंडप की बात करें तो ये दोस्तों बसव कल्याण, बसव कल्याण जगह है, यहाँ पर इसकी आधारशिला रखी गई है। और दोस्तों बसव कल्याण क्या है, बारहवीं शताब्दी में एक कवि हुआ करते थे, एक दार्शनिक कवि थे जिनका नाम था बसव कल्याण या बसवेश्वरा, और उन्हीं के लिए अनुभव मंडप है ये जाना जाता है। और दोस्तों कर्नाटक जो है इसकी राजधानी कहाँ पर है? इसकी राजधानी बेंगलुरु है। और इसके जो मुख्यमंत्री है, मुख्यमंत्री कौन है? तो बी एस येदियुरप्पा इसके मुख्यमंत्री है। अगला क्वेश्चन है, हेनले पासपोर्ट सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों भारत का स्थान है पिचासीवां। और हेनले पासपोर्ट सूचकांक है ये एक सौ निन्यानवे देशों की सूची जारी करता है, ठीक है, एक सौ निन्यानवे देशों की, और तीन माह से इसकी सूची जारी होती है। और इसके अंदर हेनले जो है ये एक संस्था है, ये क्या करती है, ये दोस्तों पासपोर्ट का सूचकांक जारी करता है नागरिकता के आधार पर, ठीक है। तो इसमें भारत का अभी पिचासीवां स्थान आया है। तो ये था दोस्तों वीडियो, कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा। अपने फ्रेंड सर्किल में या मोबाइल के किसी भी ग्रुप में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।